हलो स्ट्रेंट्स, आज हम क्लास 9 का सर्कल चेप्टर की एक्सेसाइज 9.3 का कोश्चन 11 करने वाले हैं से पहले मैंने एक एक वीडियो में के कोश्चन करके बताया है सब तुम्हें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और प्लेलिस्ट में भी मिल जाएंगे देखो कोश्चन क्या दे रखा है ABC औड ABC हो टू राइट एंल क्या बोल रहा है ABC यह राइट एंगल का साइन लगा दिए and ADC ADC यह राइट एंगल का साइन लगा दिए दोनो राइट एंगल दे रखे है फिक है, with common hypotenuse hypotenuse क्या दे रखे, AC देखो यह right angle है तो इसकी hypotenuse ही होगी और यह right angle है तो इसके सामने वाली इसकी hypotenuse तो दौनों hypotenuse A-C क्या है? common है और चो हमें prove करना है वो prove करना है prove that angle C-A-D C-A-D मतलब यह वाला एंगल ठीक है? equals to angle C-B-D तो C-B-D मतलब यह वाला एंगल ठीक है? इसके हमें equal prove करना है तो यह hypotenuse है और यह साथ ही साथ क्या है diameter भी है ना चलो अब हम शुरू करते हैं हमें क्या करना है इसमें सबसे पहले तो देखो A-B-C-D यह सब किस पर आ रहे हैं? circle पर आ रहे हैं तो क्या हो गए? con-cyclic हो गया चारों point किस पर आ रहे हैं? circle पर आ रहे हैं अब हम क्या करेंगे? एक construction करेंगे तो construction क्या करना है? join B-D B-D को हम join कर देंगे यह मैंने कर दिया है पहले से B और D को join कर दिया है अब देखो जो यह DC है DC क्या है? cord है? यहाँ पर मैं लिख दूँगी DC is a cord चीक? इसके बाद therefore C-A-D C-A-D यह जो angle हमें find out करना है है न? and C-B-D C-B-D यह जो दूसरा angle find out करना है ठीक है? यह दौनों कैसे हो जाएंगे? यह दौनों के दौनों equal हो जाएंगे तो मैं है लिख दूँगे angle C-A-D equals to angle C-B-D कैसे? अब मैं तुम्हें बताते हूँ कैसे? यहाँ पर हम region भी लिख देंगे angles in the same segment ठीक है? same segment में बने हुए angles कैसे होंगे? इकॉल होंगे और ऐसे भी बोल सकते हूँ और तुम दूसरे तेगे देखो DC chord है तो DC chord पर ही दौनों angle बन रही है यह DC है यह angle A और यह angle B तो भी क्या होंगे? इकॉल होंगे अगर आपको वीडियो पसंद आरे हैं प्लीज लाइक शेयर सब्सक्राइब करते हैं फॉलो जरूब करते हैं